14th question, divide the sum of this and divide the sum of 65 upon 12 and 12 upon 7 by their difference, इनके sum को difference से divide करना है, तो sum है यानिके 65 upon 12 plus 12 upon 7, इनका sum कर दिया, और इसके sum को divide करना है, 65 upon 12 minus 12 upon 7 यानि इनके difference से, तो यहां sum करते हैं, इनका currency मतलब common तो है नहीं कुछ इसमें, तो 12, 7 जा, कितना हैगा, 7, 84, इनका मंटिप्लाइ कर देते हैं, 7, 5 जा, 35, carry 3, 7, 6, 42, plus 3, 48, plus 144, 12 upon 12, कि मुल्टिप्लाइ, इनका difference करते हैं, तो 84 LCM आ जाएगा, यहां 4, 85, सेम नंबर हैगा, और बीच में minus का sign होगा, 144, इन दौनों को आइट कर जाएगा, 5 प्लस 4, 9, 8 प्लस 4, 12, carry 1, और 4, 1, 4, plus 1, 5, और 1, 6, 6, 29 upon 84 हो जाएगा, डिबाइट, इसको minus करना है, तो 1, 8 में से 4 minus करोगे 4, और 4 में से 1 minus करोगे 3, 341, अपान 84, 629 upon 84, multiply 84 upon 345, 84 से 84 कैंसल हो गया, अब फाइनल यह आंसर हो गया, 629 upon 341, यह हो गया, इसका सॉल्ट, तो इस तरह से आपको सॉल्ट करना है, 15th question पर आते हम, if 24 trousers of equal size can be prepared in 54 meter of cloth, what length of cloth required for each trouser? तो लिखेंगे हम, cloth required, cloth required for 24 trousers, 24 trousers के लिए, जो cloth चाहिए, वो चाहिए 54 meter, ठीक है, तो अब लिखना है cloth, cloth is required for one trouser, तो एक trouser के लिए कितना कपड़ा चाहिए, तो हमें देना हैं, डिबाइट, 54 divided by 24, ठीक है, डिबाइट, डिबाइट निस अपन में लिख दीचिए, अब 54 अब 54 अब 24 meter, cancel कर देते हैं, 2 से, 12 पर और 2 से 27, 3 से 4 पर और 3 से 9 पर, तो यह होगा है 9 अपन 4 meter, that is, mix fraction में change करेंगे, तो 2, 4, 2 से 8, 1 अपन 4 meter, 2 and 1 अपन 4 meter, वन ट्राउजर के लिए cloth जाहिए, ठीक है, तो इस तारह से 15 पोजिचन आपका solve हो गया, है, यह दि वीडियो पसके।